Hello friends, welcome to our YouTube channel GyanoFi. आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ INDIAN NATIONAL CONGRESS 1885 से लेकर 1948 तक जितनी भी सेशंस हुई है सब ए टू जेड पूरे डिटेल के साथ, और मैं आपको इस तरह पढ़ाऊँगा कि आपके आने वाले एग्जामिनेशन में 70 to 80% percent of the question चुटकियों में सॉल्व हो जाए। तो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम आगे बढ़ते हैं। तो ये है INDIAN NATIONAL CONGRESS। INDIAN NATIONAL CONGRESS का जो फाउंडेशन हुआ था वो हुआ था ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर 1885 में। तो इसके फाउंडर कौन थे? तो वो थे ए ओ ह्यूम, ठीक है, वो एक इंग्लिश मैन थे। और इसका फाउंडेशन हुआ कहाँ पे था? तो वो हुआ था बॉम्बे में गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में। और जो कांग्रेस का नाम था वो पहले क्या था? पहले इसका नाम था इंडियन नेशनल यूनियन। बाद में दादा भाई नौरोजी ने सजेस्ट किया और उसका नाम हो गया INDIAN NATIONAL CONGRESS। अब आपसे पूछ सकते हैं लोग कि जब कांग्रेस का फाउंडेशन हुआ था उस टाइम इंडिया के वायसराय कौन थे? तो एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बना देना जो अंग्रेजों का ही सुपड़ा साफ कर दे, तो उसका वायसराय कोई डफर ही हो सकता है, तो वो था लॉर्ड डफरिन, ठीक है। अब पहला सेशन ऑफ द कांग्रेस की बात करें तो पहला जो सेशन था वो होने वाला था पुणे में, लेकिन हुआ कहाँ? बॉम्बे में। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि पुणे में उस समय एक प्लेग चल रहा था, ब्यूबोनिक प्लेग चल रहा था, महामारी फैली हुई थी, इसलिए उस समय वहाँ पे सेशन कंडक्ट कराना मुश्किल हो गया और उसे बॉम्बे में कंडक्ट कराया गया। अब हम लोग पढ़ते हैं छोटी छोटी मगर मोटी बातें, मतलब कि कौन-कौन से लोगों ने कांग्रेस के बारे में क्या-क्या स्टेटमेंट दिया था। ये स्टेटमेंट डायरेक्टली आपके एग्जाम में कोट कर दिए जाते हैं, आपसे पूछा जाता है कि ये स्टेटमेंट किसने कहा था। तो सबसे पहले आते हैं लॉर्ड डफरिन, ठीक है। तो लॉर्ड डफरिन ने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि Congress is nothing but an institution of invisible minority, मतलब उसमें माइनॉरिटी विजिबल ही नहीं है। अरविंदो घोष ने क्या कहा था कि कांग्रेस जो है कुछ नहीं, एक बेगिंग इंस्टीट्यूशन है, भीख मांगने वाला संस्था है। तीसरा हो गया लॉर्ड कर्जन। तो लॉर्ड कर्जन ने कहा था कि Congress is tottering to its fall, कांग्रेसवा धीरे धीरे ढह रहा और हम देख के इसका मजा लेंगे, ठीक है, and will assist its peaceful demise. उसके बाद हो गया फिरोज शाह मेहता। फिरोज शाह मेहता ने कहा था कि Congress voice is not people voice. उसके बाद लाला लाजपत राय ने कहा था कि theory of safety valve in the formation of Congress, कि जो कांग्रेस हुआ है एक सेफ्टी वाल्व की तरह काम करता है कि प्रेशर बढ़ जाएगा तो वाल्व को ऊपर कर दो, प्रेशर रिलीज हो जाएगा। सर सैयद अहमद खान ने कहा कि Congress movement neither inspired by the people nor planned by them. Mahatma Gandhi ने कहा था कि जो कांग्रेस है जैसे ही हमें आज़ादी मिल जाएगी कांग्रेस को ख़त्म कर देना चाहिए। बिपिन चंद्र पाल ने कहा था कि Congress is playing with bubble, ठीक है। तो ये सारे स्टेटमेंट हैं जो आपको ध्यान रखने हैं क्योंकि आपके एग्जामिनेशंस में पूछ सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग देखेंगे इंपॉर्टेंट कांग्रेस सेशन, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट जो कांग्रेस सेशन है उसमें क्या-क्या है?
नेक्स्ट, तो सबसे पहले है 1885 का सेशन। तो 1885 में जो बॉम्बे सेशन हुआ था उसमें डब्ल्यू सी बनर्जी थे और उसमें टोटल 72 रिप्रेजेंटेटिव थे। उसके बाद हुआ 1886 में वो कलकत्ता में हुआ, इसमें कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे और दादा भाई जी नौरोजी जो है तीन टाइम प्रेसिडेंट बन चुके हैं 1886, 1893 और 1906 में। उसके बाद 1887 में मद्रास में हुआ। इसमें क्या खास बात थी? इसमें पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट थे बदरुद्दीन त्याबजी, ठीक है। उसके बाद 1888 में हुआ, इसमें क्या था? इसमें जो प्रेसिडेंट थे वो इंग्लिश मैन थे। तो आपसे पूछा जाएगा कि पहली बार इंग्लिश मैन का प्रेसिडेंट थे तो वो 1888 के सेशन में। फिर 1896 का सेशन कलकत्ता में हुआ, उसमें रहीमतुल्ला एम सयानी थे। और इस टाइम क्या खासियत थी? इस टाइम ये खासियत थी कि पहली बार वंदे मातरम गाया गया था और भाइयों किसने गाया था? तो वो गाया था रविन्द्रनाथ टैगोर ने। उसके बाद 1905 में बनारस में सेशन हुआ जिसमें गोपाल कृष्ण गोखले था। 1905 में आपको पता है बंगाल का पार्टीशन हुआ था और उसी टाइम स्वदेशी मूवमेंट चला था। तो बंगाल का पार्टीशन हुआ, स्वदेशी मूवमेंट चला और ये सब किसके टाइम में हुआ? गोपाल कृष्ण गोखले के टाइम में। अब हम बढ़ते हैं आगे। 1906 का सेशन कलकत्ता में हुआ था। इस टाइम क्या हुआ? दादा भाई नौरोजी प्रेसिडेंट थे और खासियत क्या थी? तो पहली बार इस सेशन में स्वराज टर्म यूज किया गया था। उसके बाद 1907 बहुत इंपॉर्टेंट है सूरत में, इसमें रास बिहारी घोष थे प्रेसिडेंट और इसमें जो गरम दल थे और नरम दल मतलब मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट लड़ झगड़ के कुर्सी फेंका फेंकी मार तोड़ करके अलग हो गए। उसके 1911 का सेशन आता है जिसमें बिशन नारायण धर थे। इसमें यह खास बात थी कि पहली बार जन गण मन गाया गया था। उसके बाद 1916 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये लखनऊ सेशन था, इसमें एशी मजुमदार बैठे थे। इसमें तीन इंपॉर्टेंट चीज हुआ था। क्या क्या हुआ था? पहले रियूनियन हुआ था मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट का। दूसरा, इसी सेशन में तिलक ने कहा था कि Swaraj is my birth right और मैं इसे हासिल करके रहूंगा। और इसी सेशन में क्या हुआ था कि INDIAN NATIONAL CONGRESS और मुस्लिम पैक्ट आपस में मिल गए थे, एक मीटिंग हो गया था दोनों में, ठीक है। 1917 में क्या हुआ? कलकत्ता सेशन हुआ। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? कि इसमें, क्योंकि इसमें एनी बेसेंट प्रेसिडेंट थी जो कि पहली वुमेन प्रेसिडेंट थी, ठीक है। तो आपसे अगर पूछा जाएगा पहली वुमेन प्रेसिडेंट कौन थी, तो वो एनी बेसेंट थी। किस सेशन में थी? कलकत्ता सेशन में थी 1917 में। उसके बाद 1920 में, 1920 में दो सेशन होते हैं, एक कलकत्ता सेशन, एक नागपुर सेशन। कलकत्ता सेशन में लाला लाजपत राय जी आते हैं और इसमें एनसीएम जो है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट पास नहीं हो पाता है रिजोल्यूशन। उसके बाद नागपुर सेशन बैठता है, उसमें विजय राघवाचारी आते हैं और उस टाइम में जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आता है वो पास हो जाता है। और इसी में हमारे फुफ्फा जी जो है जिन्ना, वो छोड़ के भाग जाते हैं कांग्रेस मुंह लटका के, ठीक है।
इससे एक और आपको क्वेश्चन बन सकता है, आपसे पूछा जाएगा कि जो लाल बाल पाल के ग्रुप है, तीनों जिगरी दोस्त तो इसमें कौन से ऐसे थे जो कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने थे? तो बस इन तीनों में लाला लाजपत राय ही प्रेसिडेंट बने थे। उसके बाद 1922 में आपके BPSC पॉइंट ऑफ़ व्यू से इंपॉर्टेंट है, गया सेशन जिसमें सी आर दास थे। उसके बाद उसमें क्या हुआ था, स्वराज पार्टी बना था, ठीक है। 1922 पता होगा जब गांधी जी ने चौरी चौरा के बाद आंदोलन वापस खींच लिया तो इन लोगों ने मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने मिलकर स्वराज पार्टी बनाया था। 1924 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हमारे बापू, ठीक है, हमारे गांधी जी, महात्मा गांधी जी पहली बार कांग्रेस के किसी सेशन में प्रेसिडेंट बने थे और वो था बेलगांव सेशन, और बेलगांव कहाँ है? कर्नाटका में। उसके बाद 1925 में कानपुर सेशन होता है। ये किस लिए इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसमें पहली बार इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट बनती है, ठीक है। इससे पहले एनी बेसेंट की क्या थी? वुमेन प्रेसिडेंट थी, क्योंकि वो बाहर की थी। लेकिन सरोजनी नायडू इंडियन है, इसलिए आपसे पूछा जाएगा फ़र्स्ट इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट कब बनी थी? तो वो कानपुर सेशन में 1925 में, ठीक है। अब हम आते हैं 1929 के सेशन में। तो ये इस सेशन बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि ये लाहौर का सेशन था, इसमें हमारे नेहरू जी थे और इसी सेशन में पूर्ण स्वराज का रिजोल्यूशन पास किया गया था। उसके बाद 1931 में हमारे लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल जी आए, वे कराची सेशन के प्रेसिडेंट बने और उसी टाइम में फंडामेंटल राइट का जो रिजोल्यूशन था वो पास हुआ था। उसके बाद 1933 में कलकत्ता सेशन होता है। तो ये क्यों इम्पोर्टेंट एक है? क्योंकि इसमें सेकेंड इंडियन वुमेन जो थी वो प्रेसिडेंट बनी थी, जिनका नाम था नलिनी सेन गुप्ता, ठीक है। 1936 में फिर दो सेशन होते हैं, एक लखनऊ में होता है, एक फैजपुर में होते हैं। लखनऊ वाले सेशन अप्रैल में हुआ था और फैजपुर वाला सेशन दिसंबर में हुआ था और दोनों के हमारे प्रेसिडेंट थे चच्चा नेहरू, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्यों है? फैजपुर वाला सेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ था कि कांग्रेस का कोई सेशन गाँव में हुआ था। उसके बाद 1938 और 39 का सेशन भी इंपॉर्टेंट है। 1938 का हरिपुरा में हुआ था और 1939 का त्रिपुरी में हुआ था, ठीक है। तो 1938 में प्रेसिडेंट थे सुभाष चंद्र बोस, 39 में भी थे सुभाष चंद्र बोस, लेकिन है ये बंगाल तो खेला होवे। तो क्या हुआ उसमें गांधी जी अपने कैंडिडेट को उठा के लाए जिनका नाम था पट्टाभी सीतारमैया, और वो बेचारे हार गए बॉस के सामने, क्योंकि बॉस तो बॉस है ना, उनके सामने कौन टिकेगा। तो गांधी जी गए गुस्सा और बॉस भी बोले बेचारे गांधी जी गुस्सा आ गए, हम क्या करें, रिजाइन दे देते हैं। रिजाइन दे दिए। उसके बाद क्या हुआ, उस टाइम के लिए राजेंद्र प्रसाद को प्रेसिडेंट बना दिया जाता है।
उसके बाद 1940 से 45 ऐसा कुछ सेशन हुआ नहीं था, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए रामगढ़ में हुआ था 1940 में सेशन, और उसमें अबुल कलाम आज़ाद जो थे वो थे प्रेसिडेंट कांग्रेस के, और ये उनका जो टेन्योर था सबसे बड़ा था छः साल का। तो आपसे पूछेगा कौन से जो कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे वो उनका सबसे लंबा टेन्योर था, वो था अबुल कलाम आज़ाद का, और सबसे यंगेस्ट भी थे। उसके बाद आपको 1946 और 48 का बहुत इंपॉर्टेंट याद करना है, क्योंकि 1946 से 47 मेरठ में जो सेशन हुआ था उसमें थे आचार्य जेपी कृपलानी। और इसमें आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जब इंडिया आज़ाद हो रहा था, at the time of independence कौन थे कांग्रेस के प्रेसिडेंट, तो वो थे आचार्य जेबी कृपलानी। उसके बाद क्या होता है 1948, मतलब आपसे पूछा जाएगा कि आज़ादी के बाद कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे, तो आप बताएँगे पट्टाभी सीतारमैया। जी हाँ दोस्तों, वही पट्टाभी सीतारमैया जिसके चलते बॉस जी को रिजाइन देना पड़ गया था। अब हम आते हैं मैप में। तो इस मैप में मैंने क्या किया है कि आपको पूरे के पूरे सेशन को दिखा दिया है, ठीक है। ए टू जेड सेशन यहाँ पे आपको दिखाए हुए हैं। आपको खुद से इस मैप को देखना और इमेजिन करना है। जैसे कलकत्ता सेशन हो गया, मद्रास सेशन हो गया, तो ये सेशन जो था कलकत्ता या मद्रास, बनारस, लखनऊ, इलाहाबाद, मेरठ, जयपुर, लाहौर, कराची, हरिपुरा, फैजपुर, त्रिपुरी, नागपुर, पूना, सूरत, बॉम्बे, बेलगांव, मद्रास। तो पूरे के पूरे सेशन को आपको दिमाग में रखना है, उसको कॉपी में नोट डाउन कीजिए और खुद से लिखिए कि ये लाहौर सेशन कब हुआ था, इसमें क्या इंपॉर्टेंट था, मेरठ में क्या इंपॉर्टेंट था। ये सब आपको होमवर्क की तरह करना है। एक और कॉन्सेप्ट है कि कौन सा सेशन था जिसमें वैसा कोई कांग्रेस का सेशन हेल्ड नहीं हुआ था, कौन कौन से ईयर थे, तो वो 1930 में सेशन नहीं हुआ था, 1935 में नहीं हुआ था, 1941 से 45 के बीच में नहीं हुआ था और 47 में नहीं हुआ था। फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि पहली बार महात्मा गांधी कांग्रेस के प्लेटफॉर्म पे कब दिखे थे, तो वो दिखे थे 1901 में, ठीक है, किस सेशन में, कलकत्ता सेशन में। तो इस तरह आपका पूरा का पूरा कांग्रेस सेशन का सुपड़ा साफ। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप कोई भी एग्जामिनेशन के क्वेश्चन उठाइए, कोई भी क्वेश्चन बैंक उठाइए, घटना चक्र, ये वो जो भी अरिहंत, लूसेंट, जो भी उठाना है आपको उठाइए और उसके क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। और फिर आप हमें बताएंगे कि आपके 70 टू 80 परसेंट क्वेश्चन ये चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे आपको लेक्चर कैसा लगा और आपको किस किस टॉपिक पे और लेक्चर चाहिए BPSC के लिए, JPSC के लिए, यूपीपीसीएस के लिए और भी स्टेट सर्विसेज के लिए। जिस जिस टॉपिक में आपको प्रॉब्लम है आपको free of cost lecture provide करेंगे। So guys, forget not to like, share and subscribe.